राम भक्तों भक्तों 13 जुलाई को गुरु पूर्णिमा है। बहुत ही खास दिन और बहुत ही पावरफुल दिन है ये, क्योंकि जिस व्यक्ति का गुरु मजबूत होता है, गुरु स्ट्रोंग होता है, उसके जीवन में कभी किसी प्रकार की कमी नहीं रहती। गुरु के, गुरु पूर्णिमा के दिन आपको ये एक काम जरूर करना है, यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन में कोई कमी ना हो, हमेशा गुरु का आशीर्वाद मिलता रहे, हमेशा धन धान्य से आपका घर भरा रहे, सुख समृद्धि शांति ऐश्वर्य खुशी आपके घर में रहे, तो कल 13 जुलाई को ये काम जरूर करें। वैसे तो ये आप हमेशा भी कर सकते हैं, लेकिन कल विशेष योग बन रहे हैं और गुरु पूर्णिमा है, तो कल अगर आप करेंगे तो आपको अनंत गुणा लाभ मिलेगा, आपकी मनोकामना पूरी होगी, आपके घर में धन के भंडार भरने लगेंगे। देखो, कल आप सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठें, यानी कि 3 से 5 बजे के बीच में उठ करके नहा धो लें और नहा धो करके आप सबसे पहला काम तो ये करें कि आपके पास पीले वस्त्र हैं तो पीले वस्त्र पहन लें, क्योंकि पीले वस्त्र से क्या होता है, गुरु का जो रंग होता है वो पीला होता है। पीली चीज़ों से गुरु आपके मजबूत होते हैं। गुरु जी हैं जो अगर आपके साकार रूप में कोई गुरु है तो वो गुरु आपसे खुश होते हैं। उसके बाद आपको ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपके पास गुरु मंत्र है, यानी कि गुरु दीक्षा आपने ली हुई है, तो आप अगर जा सकते हैं तो उनके पास जाएं, उनके चरण स्पर्श करें, तन मन धन उनको अर्पण कर दें और अपनी श्रद्धा के अनुसार उन्हें पीली मिठाई, पीले वस्त्र, जो भी आप पैसे उन्हें दान देना चाहते हैं, जो भी आपकी श्रद्धा है वो उन्हें सच्चे मन से निष्काम भाव से दान करें, तो हम आपको पूरा भरोसा दिलाते हैं कि आपकी कोई मनोकामना अधूरी रह नहीं सकती। क्योंकि अगर आपने दान कर दिया और ये भाव आ गया कि मुझे इसका वापस मिलेगा तो फिर लाभ नहीं होता। आप निष्काम भाव से दान कीजिए और फिर देखिए आपका जीवन गुरु जी कैसे बदलते हैं, क्योंकि गुरु से बड़ी शक्ति इस दुनिया में कोई नहीं है। जिससे गुरु खुश हो गए उससे भगवान भी अपने आप खुश हो जाते हैं। और फिर आकर के आप ज़्यादा से ज़्यादा कल पूरे दिन भर गुरु मंत्र का जप करते रहें, अगर आपको गुरु मंत्र मिला हुआ तो हो है तो। और अगर कोई गुरु के पास नहीं जा सकता तो गुरु की प्रतिमा को देखकर उनके उन्हें प्रणाम करें, तन मन धन से उन्हें याद करें और उनके चरणों में प्रार्थना करें कि हे गुरु, आप ही मेरा सर्वेश्वर हो, मेरा बेड़ा पार लगाओ, क्योंकि गुरु ही आपका बेड़ा पार कर सकते हैं। तो भक्तों, कल ये काम अवश्य करें, चाहे और कुछ करना चाहे मत करना, चाहे आप नहाना धोना भी मत, चाहे दिया भी मत जलाओ, चाहे कुछ मत करो, लेकिन मन के द्वारा उन्हें प्रणाम कर लो, उनका नाम मंत्र जप कर लो, क्योंकि जो गुरु मंत्र होता है वो बहुत बहुत अधिक शक्तिशाली होता है। गुरु ने अपनी पूरी शक्ति उस मंत्र में भर के और आपको दिया है वो, तो उस मंत्र को आप ऐसे ही ना समझें, कल उसका जप करें और अपने हर समस्या को दूर करें। वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बहुत ही जल्द मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक आप खुश रहें, स्वस्थ रहें। जय श्री राम भक्त।